हाय गाइस, कैसे हो? सबसे पहली बात है कि सीयूईटी तुमने दे दिया है। I hope कि तुम लोग का सीयूईटी अच्छा गया होगा। हो सकता है कुछ बच्चों का खराब भी गया हो, बट टेंशन लेने की बात नहीं यार, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। सबसे पहले बात कर लेते हैं सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ की। सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ में काफ़ी सारे ऐसी यूनिवर्सिटीज़ है जिनके फॉर्म ऑलरेडी आउट हो गए हैं, जहां से आपको जाके अप्लाई करना है। अब देखो मैं समझा रहा हूं, तुम बोल रहे हो भैया रिजल्ट आई नहीं है, मार्क्स पता नहीं है, कैसे अप्लाई कर दे, कहाँ अप्लाई कर दे। देखो यार, ऐप जैसे मैं आपको बता रहा हूं, अगर एक छोटा सा एग्जांपल दे रहा हूं, जैसे रिसेंटली मैंने कैट का एग्जाम दिया था, ठीक है, नवंबर में 2022 के। तो नवंबर में हमने एग्जाम दिया था कैट का, और हमारा जो कैट का जो कहते हैं ना कॉलेजेस है, मतलब अभी एग्जाम भी हो गया है, अभी रिजल्ट भी नहीं आया है, कुछ भी नहीं आया है, लेकिन फिर भी एडवांस में हम लोगों से कम से कम 10 से 11 कॉलेज में अप्लाई करना पड़ जाता है। क्यों? क्योंकि वो एक कह लो कि एक एश्योरिटी, कैसे समझाऊं तुम्हें, पहले ही तुमको अप्लाई करके रखना पड़ता है, फिर स्कोर आता है, फिर डिसाइड होता है कि तुम्हारा उस कॉलेज में होगा कि नहीं होगा, नहीं होता तो पैसे बर्बाद होते हैं। तो बेसिकली कैट जैसे एग्जाम में यार पचास साठ हज़ार रुपये तो बस कॉलेज एप्लीकेशंस में बर्बाद हो जाते हैं, और ये एक रियलिटी है, ठीक है। आप अगर बहुत सारे इंटरव्यूज देखोगे तो आपको पता चलेगा इसके बारे में। लेकिन अगर मैं बात कर लूँ सीयूईटी की, तो अभी आपके जितने भी कॉलेजेस हैं, जैसे बीएचयू का मेरे को जहाँ तक पता है कि वहाँ का एप्लीकेशन चालू हो गया, और बहुत सारे सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ का एप्लीकेशन चालू हो गया है। वहाँ पर जाके आपको अपने सीयूईटी का एप्लीकेशन नंबर, रोल नंबर, जो भी आपके पास डिटेल्स है, जो भी आपके क्रेडेंशियल्स है, उसको फिल करके अप्लाई करना होगा, ठीक है। और वहां पर अप्लाई करने के बाद जब आपका रिजल्ट आएगा तो आपको वहां से मेरिट लिस्ट बन के तैयार होता है, जिसमें कि आपका नाम आ भी सकता है और नहीं भी आ सकता है, डिपेंडिंग ऑन योर परफॉर्मेंस और depending on the cut off, सबसे पहली बात, ठीक है। काफी सारे कॉलेज में आप वेटिंग लिस्ट में भी आ सकते हो, तो इसीलिए मैं आपको रिकमेंड करूंगा, अगर आपको लगता है, देखो मैं जेन्युइनली यही बोलूंगा, अगर आपको लगता है कि आपका बहुत अच्छे लेवल पे आपका सीयूईटी गया है, तो आप कॉन्फिडेंस में जितने भी कॉलेज आपके ड्रीम कॉलेज है सब में आप अप्लाई मार दो। और हाँ, हमेशा ये याद रखना कि सिर्फ टॉप कॉलेजेस में मत मारना, टॉप के अलावा एक या दो उससे थोड़े नीचे लेवल के कॉलेजेस को भी मार देना एज एन सेकेंड ऑप्शन। लेकिन अगर तुम्हारा ये टारगेट था कि नहीं मैं टॉप कॉलेज में होगा तो जाऊंगा, नहीं होगा तो मैं जाऊंगा ही नहीं, तब फिर आप सिर्फ और सिर्फ टॉप कॉलेज में ही अप्लाई करना। अगर आपका ऐसा है केस तब ही मैं बोल रहा हूं, ठीक है। लेकिन वीडियो में आगे जाने से पहले मैं आप लोगों को बता देता हूं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज। अभी फिलहाल के लिए तुम सभी लोगों को अगर आगे जाके तुमको कोई सा भी एग्जाम देना है, या फिर अगर तुम सीबीएसई लेवल पे ही अगर अपनी preparation को और आगे कंटिन्यू रखना चाहते हो, तो मैं बता दूं आप लोगों के लिए अभी अनलॉक 25 चल रहा है, जिसमें कि आप लोग अनअकैडमी के सभी सब्सक्रिप्शन पे, चाहे वो CLAT का हो या किसी भी चीज का हो, उस पे आपको 25% ऑफ मिल रहा है यूजिंग द कोड PDN10। और ये ऑफर आपका जो है जून 17 तक वैलिड है अभी। और मैं बता दूं आप लोगों के लिए कि आपके लिए CLAT एश्योर जो है, जिसमें कि आप लोगों को अगर आप लोग CLAT एग्जाम क्लियर नहीं कर पाते हो और आप अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन लेते हो और अगर आप CLAT नहीं क्लियर कर पाते हो तो आपको नेक्स्ट ईयर बिल्कुल फ्री सब्सक्रिप्शन मिल जाएगा, एक्सटेंड हो जाएगा। और ये जो है यार, ये आपके प्लस के 12 मंथ अबव पे एप्लीकेबल है, या फिर आप आइकॉनिक के कोई से भी सब्सक्रिप्शन को लेते हो तो। और साथ ही साथ CLAT का फ्री स्कॉलरशिप मॉक टेस्ट आपका दोबारा होने वाला है ऑन जून 18 2 PM, ready रहना। इसमें 1.25 करोड़ तक का स्कॉलरशिप मिलने वाला है और इसके थ्रू आप लोग अपनी CLAT की preparation को और भी ज्यादा कम पैसों से में और स्कॉलरशिप के थ्रू कर सकते हो।
साथ ही मैं आपको यह भी बता दूं कि आप लोगों के CLAT printed mock test series जिसमें कि 10 सेक्शनल और 10 फुल लेंथ मॉक है, आप लोगों को मिल रहा है विथ your subscription और ये आपके घर पे प्रिंटेड डिलीवर्ड हो जाएगा। और तो और आपके स्क्रीन पे भी आपको जून 2023 का टेस्ट सीरीज कैलेंडर दिख रहा होगा, जिसमें कि आपके पास दो फ्री टेस्ट है और बाकी सारे जो है वो प्लस यूजर के लिए टेस्ट है। तो अभी बेस्ट मौका यार, प्लस पे भी आपको 25% ऑफ देखने को मिल रहा है। और हाँ, ना ही सिर्फ इतना बल्कि आपके लिए बहुत सारे बैचेस लॉन्च हो गए हैं फॉर your CLAT, जैसे कि आपका लेवल अप बैच जो कि आपका 2024 के CLAT, AILET, SLAT, LSAT, MHCET में आपकी बहुत ज्यादा हेल्प करेगा with the top educator. Ace legal batch जो कि आपका बिगिनर बैच है फॉर CLAT 2025, और उसके साथ साथ मिशन बैच आपका जो कि है 2025 के लिए, जो कि है आपका integrated batch for CLAT and boards both और विद द टॉप एजुकेटर्स। तो आपको मैं बता दूं सभी चीजों का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। कोड यूज करना मत भूलना PDN10, तो बेस्ट और बेटर डिस्काउंट। जाओ फटाफट जाके सारे लिंक्स डिस्क्रिप्शन से चेकआउट कर सकते हो। ये अपडेट तुम लोगों को जाननी थी कि भैया मेरा cuet का रिजल्ट कब आएगा, ठीक है। जैसा कि मैंने बताया था कि आप लोगों के जून 15 तक यानी कि अभी तक आप लोगों का जो आंसर की है वो आउट हो जाएगा और उसके साथ या 8 दिन बाद आप लोगों का जो है रिजल्ट आउट हो जाएगा। अब आंसर की को लेकर सभी बच्चे कंफ्यूज थे, ये क्या है। मैं बता देता हूं कि आंसर की का मतलब ये है कि आपके जो आपने जो क्वेश्चंस बनाए हैं उसके आंसर्स आपको मिल जाएंगे, जिससे आप कैलकुलेट करके एक मार्क्स की जो है आप अंदाज भी ले सकते हो। तो सबसे पहले तो ये काम करना कि आंसर की जब आता है देख लो कि तुम्हारा एप्लीकेशन कब क्लोज हो रहा है। अभी आंसर की आएगा कब वो भी बताऊंगा। देख लो कि तुम्हारा जो जो कॉलेज में तुम्हारा ड्रीम है अप्लाई करना, वो वो कॉलेज का एप्लीकेशन क्लब कब क्लोज हो रहा है। अगर उस कॉलेज के एप्लीकेशन क्लोज होने में बहुत टाइम है और तुम्हारा आंसर की उससे पहले अगर आ जाता है, मतलब उसके एप्लीकेशन के 2 दिन पहले आंसर की आ जाता है, तो तुमको एक प्रॉपर आइडिया मिल जाएगा कि तुम्हारा स्कोर कितना आ रहा है और क्या तुम उसके कट ऑफ को क्लियर कर पा रहे हो कि नहीं, ठीक है। ये बहुत ही रेयर केसेस में होता है, ज्यादातर केसेस में जो एप्लीकेशंस हैं वो बंद ही हो जाते हैं, बट हाँ बहुत सारे केसेस में बहुत सारे कॉलेज के एप्लीकेशंस तुम्हें cuet का रिजल्ट आने के बहुत बाद तक भी खुले रहेंगे, ठीक है। तो ये टोटली एक मैटर ऑफ फैक्ट है, ऐसा समझ लो, ठीक है। तो एक चीज मैं तुमको एकदम क्लियर बता देता हूं कि तुम्हारा जो आंसर की है वो तुमको जून के लास्ट वीक में आएगा, ठीक है। और तुम्हारा जो रिजल्ट है प्रॉपर रिजल्ट, क्योंकि आंसर की आने के बाद काफी सारे बच्चे चैलेंज करते हैं, मतलब उसमें बगल में ऑप्शन आता है चैलेंज करने का, जिसमें कि तुमको लगता है कि तुम्हारा आंसर सही है, बट अगर उधर से उस आंसर को गलत बता दिया गया है तो तुम उसको करेक्ट भी करा सकते हो। वो सब करेक्ट होने के बाद कम से कम 7 से 8 दिन लगते हैं, जिसके बाद तुमको तुम्हारा एक्चुअल रिजल्ट मिलेगा और एक्चुअल स्कोर मिलेगा। मैं एक चीज एकदम क्लियर बता देता हूं, तुम्हारा एक्चुअल स्कोर जो होता है तुम्हारे आंसर की से अगर तुमने मिलाया है तो वो उससे 2-4 मार्क्स आगे 2-4 मार्क्स पीछे भी होता है। तो ये मत करना कि आंसर की से जो आया वो एकदम करेक्ट मार्क्स है, इसकी कोई गारंटी नहीं होती है, ठीक है। वो 2-4 मार्क्स आगे 2-4 मार्क्स पीछे हर साल लगभग होता ही है। वो डिपेंड करता है कि क्वेश्चन में, जैसे मान लो बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन होते हैं जिसमें कि एक एरर होता है क्वेश्चन में ही, तो उसमें ग्रेस मिलती है अगर तुमने उसको अटेम्प्ट किया है तभी, ठीक है। तो इन सभी केसेस में, इन सभी केसेस में जब ऐसा होता है तभी तुम्हारा जो आंसर की होगा उसके 7 दिन बाद तुम्हें पता चल जाएगा कि तुम्हारा क्या स्कोर बन रहा है या फिर तुम्हारा क्या प्रॉपर स्कोर बन रहा है, ठीक है।
तो रिजल्ट जो है तुम्हें जुलाई के 10 तारीख से पहले देखने को 100 परसेंट मिल सकती है और तुम्हारा आंसर की जो है तुमको जून के लास्ट वीक में देखने को मिल सकता है। अगर कोई भी चेंजेस होती है एनटीए की तरफ से, क्योंकि एनटीए ने अभी कोई पर्टिकुलर कहते हैं ना आंसर नहीं दिया है, ये आंसर ये जो बताया है ये हमारे न्यूज़ आर्टिकल्स की तरफ से ही आया है। तो अगर कुछ एक ऑफिशियल स्टेटमेंट आता है तो उसका वीडियो भी बना के मैं इस चैनल पर डाल दूंगा। तो चैनल को लाइक कर देना, वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन जरूर दबा देना। तब तक के लिए अपना ख्याल रखना, बाय, टेक केयर, पीस, जय हिंद, वंदे मातरम।